हेलो दोस्तों, punjabi fashion designer में आपको बहुत बहुत स्वागत करते हैं और आज की इस video me hum apko Kurti me pocket lagane के लिए batayenge। तो ये हमारा सामने का पल्ला है जिसमें हम पहले pocket का मार्क उठाएंगे। तो pocket का मार्क उठाने से पहले हम आपको बता देते हैं कि कमर और हिप में हमें ज़्यादा मार्जिन नहीं रखनी है, जिससे हमारी pocket सही से नहीं बैठती है। तो हम आपको बता देते हैं कि ये मार्जिन हमने ये इस मार्क से सवा इंची की रखी है, इधर भी हमने भी सवा इंची की मार्जिन रखी है और ऊपर में आप जिस तरीके से मार्जिन रखते हैं वो आप रख ले। तो, तो सबसे पहले हम pocket का मार्क उठाएंगे। जिस तरफ हमें pocket लगानी है उसी तरफ हम इसका मार्क उठाएंगे। तो हम आपको बता देते हैं कि हमारी इसके दूसरी तरफ pocket लगेगी। तो इसे हम इस तरीके से खोलेंगे। तो दूसरी तरफ हमने इसे इस तरीके से खोल लिया है और हम आपको बता देते हैं कि इधर हमने मार्क पहले से लगा कर रखा हुआ है। तो ये हमारा कमर का मार्क है जहाँ पर हमारा कट लगा हुआ है और ये हमारा हिप का मार्क है जहाँ पर हमारी चाक खुलेगी। तो यहाँ से हम pocket का मार्क स्टार्ट करेंगे देने के लिए। तो यहाँ से हमें डेढ़ इंची ऊपर मार्क लगाना है। तो देखिए दोस्तों, इस चाक के मार्क से हमें डेढ़ इंची ऊपर की तरफ मार्क लगाएंगे। अब हमारी pocket जितनी रहे, अगर आप साढ़े पाँच इंची देना चाहते हैं तो साढ़े पाँच, अगर छः देना चाहते हैं तो छः इंची pocket तैयार करें। तो हम इसमें छः इंची pocket देंगे और छः इंची में हम यहाँ पर मार्क लगाएंगे। तो ये हमारा pocket का मार्क लग गया है। अब हम pocket की कटिंग करके आपको दिखाते हैं pocket की कटिंग हमें किस तरीके से करनी है। तो ये हो गया हमारा pocket का कपड़ा जिसमें हम pocket की कटिंग करेंगे। तो हम आपको बता देते हैं कि ये कपड़ा हमने इस तरीके से डबल लेयर में लिया है और इसकी लंबाई और चौड़ाई कितनी है वो भी हम आपको बता देते हैं। तो इसकी लंबाई हमने ली है तेरह इंची और इसकी जो चौड़ाई हमने ली है वो ली है सात इंची। अब हम pocket की कटिंग करके आपको दिखाते हैं कि pocket की कटिंग हमें किस तरीके से करनी है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ से हम एक इंची में मार्क लगाएंगे और उसके बाद में हम आपको बता देते हैं कि हमारा जो pocket का जो मुंह रहेगा वो रहेगा छः इंची। तो छः इंची में हम यहाँ पर मार्क लगाएंगे। अब इस मार्क से हम ढाई इंची एक मार्क और लगाएंगे। अब हम pocket की शेप देंगे। तो देखिए दोस्तों, यहाँ से हमने जो ढाई इंची में मार्क लगाया है यहीं से हम pocket की शेप देंगे। इस तरीके से हम गोलाई आगे की तरफ लेकर जाएंगे। ये आगे की तरफ हमने गोलाई लेकर जाना है और इसे हम नीचे की तरफ इस तरीके से लेकर जाएंगे और इधर से, से भी हम इसकी गोलाई देंगे। तो देखिए दोस्तों, इस तरीके से हमने pocket की गोलाई दे दी है। अब हम इसकी कटिंग करेंगे।
तो ये हमारे pocket की कटिंग हो गई है। अब हम इसकी सिलाई करके आपको दिखाते हैं कि इसकी सिलाई हमें किस तरीके से करनी है। तो चलिए करते हैं। तो दोस्तों, pocket लगाने से पहले हम आपको बता देते हैं कि ये हमने सामने का पल्ला ले लिया है और इसके नीचे हमारा पीछे का पल्ला है, इसे हम इस तरीके से मिलाएंगे। और ये जो हमारा मार्क दिया हुआ है इसी मार्क से हम इसकी सिलाई करेंगे और ये सिलाई हमारी इस मार्क तक आएगी जहाँ पर हमने ये मार्क लगाया हुआ है। और यहाँ से हमने छः इंची pocket का मुंह खोला है, तो इसके बीच में हमने ये सिलाई नहीं देनी है। फिर हम इस मार्क से सिलाई को लेंगे और यहाँ तक लेकर आएंगे। तो ये सिलाई हमारी यहाँ पर होगी। तो चलिए देते हैं। तो यहाँ तक हमने सिलाई देनी है। फिर हम pocket के लिए मुंह को छोड़ देंगे। फिर हम यहाँ से सिलाई स्टार्ट करेंगे। तो दोस्तों इस तरीके से हमने ये सिलाई दे दी है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमने pocket के यहाँ पर हमारी pocket रहेगी, तो यहाँ पर हमने सिलाई नहीं दी है क्योंकि यहाँ पर हमारी pocket बनेगी। अब हम pocket की सिलाई करके आपको दिखाते हैं। तो ये होगी हमारी pocket. तो यहाँ पर हम एक इंची छोड़कर मार्क लगाएंगे और यहाँ से हम इसकी सिलाई देंगे। तो इधर भी हम एक इंची छोड़कर सिलाई देंगे। अब हम इसे पलट देंगे। तो इस तरीके से हमने pocket को सी लिया है। और देखिए दोस्तों, इधर हमने एक इंची छोड़कर सिलाई की है, तो ये हमारी इस तरीके से आएगी। तो इधर भी हमारी इस तरीके से आएगी। अब हम इसे लगाएंगे। तो ये हो गया हमारा सूट। इसे हम इस तरीके से नाखून से बैठाएंगे और ये होगी हमारी pocket. तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमने डेढ़ इंची में सिलाई दी थी, तो डेढ़ इंची का हम यहाँ पर मिडिल में मार्क लगाएंगे और इस pocket को हम इसी मार्क के पास में बैठाएंगे। पहले हम एक पल्ले में pocket को लगाएंगे और उसके बाद में हम दूसरे पल्ले में pocket को लगाएंगे। तो पहले हम सामने पल्ले में pocket को लगाएंगे। तो इसे हम इस तरीके से हमारी pocket है, हम आपको दिखा देते हैं। तो इसे हम पीछे की तरफ पलट लेंगे इस तरीके से और इसका एक भाग हम पकड़ेंगे, एक पल्ला pocket का भी, और इसे हम इस मार्क के पास में बैठाएंगे और इसे हम इस तरीके से घुमाएंगे।
अब हम इसमें सिलाई देंगे। तो एक बार हम आपको फिर से दिखा देते हैं कि एक पल्ला हमने ये पकड़ना है। ये एक पल्ला हमारा इधर हो गया, एक पल्ला हमारा ये पकड़ेगा, ये पकड़ेंगे। तो इसे हम इस तरीके से बैठा देना है और इसमें हम सिलाई देंगे। अब हम pocket को इस तरीके से पलटेंगे। तो देखिए दोस्तों, इस तरीके से हमारी एक पल्ले में pocket लग गई है। अब हम दूसरे पल्ले में इसे लगाएंगे। तो इसे हम फिर सामने की तरफ पलटेंगे। अब हम इसे हल्का से यहाँ पर मोड़ेंगे। बहुत ही कम कपड़ा लेकर हमें इसे मोड़ना है और इसमें अब हम सिलाई देंगे। तो देखिए दोस्तों, इस तरीके से हमने ये सिलाई दे दी है। अब हम इसे पीछे की तरफ पलटेंगे। तो इसे हमने पीछे की तरफ इस तरीके से पलट लिया है। अब ये जो हमारी सिलाई है, इसी से हम दो सूता हटाकर एक सिलाई और देंगे। तो देखिए दोस्तों, एक सिलाई हमने इसमें और दे दी है और ये pocket हमारी बनकर तैयार हो गई है। तो पीछे की तरफ हमारी pocket इस तरीके से आएगी और अब हम इसे सामने की तरफ आपको दिखाते हैं। तो देखिए दोस्तों, इस तरीके से हमारी ये pocket बन गई है और पता भी नहीं चल रहा है कि यहाँ पर हमारी pocket है। काफ़ी फिनिशिंग बनी है। और अब हम इसमें हाथ घुसा कर आपको दिखाते हैं कि ये pocket हमारी इस तरीके से है। तो दोस्तों, ये pocket बनाने का तरीका आपको कैसा लगा ये हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और हमारी video को लाइक और शेयर करना ना भूलें। video देखने के लिए धन्यवाद।